हलो देर वेलकम बाक तो दे चैनल और आप देखने है एजे फीफा और स्वाग आदे आपके मेरे चल में तो भाई थैंक यू थैंक यू थैंक यू 400 सब्सक्राइबर होगे फाइनल हमारे तो 400 सब्सक्राइबर स्पेशल एपिसोड है I don't know कई और इसमें से कोई एकाज सब्स लोग कमेंट करते हैं लाइक करते हैं उनके लिई भी धन्यवाद हो अप लोगों ने भी तरक क्मेंटों लाइक नहीं किया है तो जल्दी जल्दी कर दीजिए फटवाइबर और इसरफ वीडियो को लाइक भी करें और कमेंट भी करें तो बढ़ते हैं मैच की तरफ फिलाल तो जो सिच्वेशन आपको बता है फिलाल टांस्पर विंडो में मेरा कोई काम नहीं हम कुछ करनी पा रहे हैं लेकिन मैं आज एक बहुत बड़ा चेंज करने वाला हूं और वो चेंज करने वाला हूं कि मैं जेम्स को जो एना में जहां डाला तो मने इसको स्ट्राइब करें सेंटर फॉर्वर्ड के लिए उसका जो था देवलप्मेंट का पूरा कूर सका था तो उसके हिसाब से मुझे इसको एक चांस देना चाहिए और देखना चाहिए कि हो ही परफॉर्म तो यह भी बहुत जरूरी बात है लुका रहा हूँ कि अगर इसको में आगे खिलाता हूँ तो मेभी ही केन रन फास्ट और कुछ हमारे लिए कुछ नए चेंजिस जो है वो करके दिखाए आई हूप तो इस पर थोड़ा से चेंज भी आएंगा हमारी फॉर्मेशन में और थोड़े बहुत चेंज भी आएंगे टीम की कैमेस्ट्री में लेकिन आई डूट नो टीम केमेस्ट्री के सट हूट इनका में ज्यादा कुछ चेंज करने आ ला हूँ नहीं मैं यहां से थोड़ा सथना चेंज करूगा जेम्स को वहां किला ऑगो लोकाकु को इसके साथ की लाने के लिए ट्राइ करूँ अगर ऐसा तो आज जेम्स खेलने वाले हैं जहा हमारे मतलब एकदम डॉप प्लेयर बना के खिलाने वाले हैं उसको आज को तो जेम्स के लिए जो भी डॉप प्लानम ने सेट किये तो इसके इसाब से परफेक्ट रहा है तो अब है होप सो कि जो मैचे आएंगे इनमें भी वो अच्छी परफोमेंस देगा लेट सी क्या होता है तो पेस्ट मैच जो हमारा होन वाला वास परस के साथ होना है और इसमें हैरी केन विगरा सभी खेलने वाले हैं और यह टीम भी काफी अच्छी है तो आई होप कि इस टीम के अगेंस्ट जो जेम्स कुछ ना कुछ स्पेशल कमाल धम मैच के शुरुआत यहां पर हो चुकी है और अब देखते हैं कुछ काम बन पाएगा कि नहीं ओके कंते के पास पॉल है कंते ने पास किया वैनर के लिए वैनर ने बहुत ही बड़े पॉल जेम्स के लिए और जेम्स को जैसे ही बाल मिला जेम्स भी या ने गोल दाग दिया और क्या बात है जैस दिन हमने शुरुआत ही उसी दिन हमको रिजल्ट मिल चुका है तो अब आप कमेंट करके मुझे बिदा सकते होगी जो हमने चेंजिस किये थे फॉर्मेशन में और पुजिशन में प्लेर्स के फॉर्मेशन में तो अगर आपको लगता है कि वो प्लाइन से भाई बंदा बाहर आया ना बहुत सारे चेंजिस उसमें आगे स्पीड उसकी इंक्रीज हो चुकी है शॉर्मेशन में अच्छी बढ़ चुकी है अब देखना आगे ने टाइम में क्या क्या क्माल जो है बंदा ही लॉड़ा करने वाला है तो हम देखेंगा जाता है भाईस में ये कुछ देखने लिबात है फीफा की ओके जेमस के वापस बाले जेमस फिर से ट्राइए और एक और वरली बाल बनिये लेकिन इस बार थोड़ा सा बाहर टारकेट से चूक गया यार गोल नंबर टू हो सकता जेमस का लेकिन बहुत बढ़िया परफॉर फिर से ट्राइए करेंगे जेमस यहाँ पे लॉंग रेज शूट खड़ाब परफॉरमेंस करने के लिए उतार हुए या आदमी अब मतलब जब अच्छा चल रहा है सब तो क्या जरु रहा थे वाई ऐसे शॉट लेने की लेकिन कोई बात नी ओके वापस बास गेंद है और यहां से बहुत ही बड़िया बॉल और यह गोल जो था यह मतलब दिक रहा था मुझे की गोल होने वाला और बहुत ही अच्छी परफॉरमेंस यहां पे बहुत बड़िया पास थे और जो पास यहां पे मिला तो उसको बखू भी अंदर डाला और क्या बात है नो मैंस कोई बंद है यहीं लिकिन जिववान ने वह पे गोल ठोक दिया ऐले के पर बास बाल है क्या यहां से नो गुट सेव पसट आपड़रोमेंस यहां से लिकिन गोल नहीं होना बहुत ही बढ़िया ह फिलान कं वितर दे अले किना वह को एक गोल की और तलाष आश साहे ओके बह पर फॉर्शनली गूल बनाने, ओके गुड ट्राइए, वापस बॉल है हमारे पास, लेकिन एक मुम्मेंट बनाना पड़े, ओ, रॉंग पास यार, अब ठीक है पास, ओके गुड पास, गुड बॉल, ओ, सो क्लोज, तो फॉर्स्टाफ का एंड यहां पर दूनों टीमों ने लेके गूल दाग दिया है, लेक मिन दुखता हमारे पास चांस था, वहाँ पर दूसरा गूल का स्कोर करने का, लेकिन उनफोर्शनली वह गोल स्कोर हुआ नहीं है, लेकिन देखना राफ में कौन सी टीम गूल दागने वाली है, आपने टीम के लिए बी देखना जरूरी ह ओके तो यहाँ से अटाक पर चलिए टीम, बहुत ही बड़ी आप बॉलर, बहुत सुंदर पास है यहाँ से, और भाही किस्मेद खरावे लुकाखो की आज, लुकाखो जितने शूट ले रहा है वह गोल में नहीं जा रहा है, वहाँ हैं वाली के पास बॉल है, और यहाँ स सब चेंज कर लिए साइज सिचुएशन और बहुत ही बड़ीया पास था जेम्स गा और हेवर्ट स्कुएज जब बॉल मिली तो हेवर्ट स्कूर तो आपको पता है कितने टाइम से बाई ये बंदा गोल स्कोर कर जा रहा है बहुत ही बड़ीया परफोमेंस वापे वैसे तो काफी अंदर आ चुके थे हैं डी बॉक्स के अंदर आ के हमने शूट लिया तो इसमें रूकेने की संसे काफी कम रहते हैं लेकिन मैं ये नहीं बुलूँ कि हमेशा ही स्कोर होते हैं लेकिन इसमें डिपेंड करता है ये दूसरे जो हमारे टीम मेट हैं वो कितने अच्छे पासिस जो प्रोवाइड करवाते हैं थू बॉल देते हैं शॉट पासिस देते हैं लॉग पास देते हैं जेम्स गोल नमबर टू दूढ़ने की ट्राई कर रहे हैंगे मिल नी रहा है बाई पता नहीं क्या हो गया है नमबर वन पे टीम चल रहे हैं दूसरी वी जो हमसे उपर ही है अब डिपेंड ये करता है कि जो नमबर वन और नमबर टू की टीम है वो जैसे हम मैच जीत रहे तो उन्होंने एक-एक मैच तो भी कही न कहीं हारना चाहिए ताकि पॉइंट टेबल में थोड़ इसी गड़वड हो जाया और इस गड़वड का हम भरपूर फाइदा उठा पाएं तो अब बढ़ते हां की तरफ और लुका को भी है नमको कोई मैसेज डाला है कि भाई साब मुझे जहां भी ब्या खेला होगे मैं रेडी हूँ और मुझे कोई प्रॉब्लम ने है किसे विजिशन खेले के लिए भाई होगी भी कैसे प्रॉब्लम हमने तुमको बोला है भाई कोई बात नहीं आगे पीछे खेल सकते हैं हम ऐसी कोई दिक्कत आने वाले नहीं है तो हमने टीम की केमेस्ट्री भी सेट करके रखना है और प तो यह मैच जो है वैसे तो यह समझ लोगर हम हारते हैं और जो साकर नम्बर के टीम है उसको अगर तीन पॉइंट मिलते तो हमारे इकॉल हो जाएगी है अगर हम हारते भी नहीं और ड्रॉभा χणी और चीजिट जाते तो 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 फिलाल तो देखते हैं पिसे विलाफ से य वेस्टिंगे टाइम सी दबढ़ते हैं मैच की तरफ और ट्राइ करेंगे से मैच में भी तोड़ा ग्रैसिव मुमेंट रखने का और जेम्स भी आको पास दिखाने का बहुत ही बढ़िया बाल जेम्स के पास और जेम्स ने बहुत अच्छा पास के पैंल के लिए का यहां से गोज शकूर हो सकता है लेकिन नहीं ऑपसाइटि दिया है यार कैसे दिया आपसस बनिया ब है वापस चियल्विल के पास बॉल है गोड क्रोस लेकिन लुकाको के पहु वापस मुनिर के पास बॉल और मुनिर ने ऐसे गुड़ ग्रॉस और हेडर करने की ट्राई थी लेकिन बहुत ही बड़ी हाट डिफेंस वहाँ पे चल सी द्वारा और फर्स्टाफ के एंड विदाउट एनी गोल और गोल निकलना काफी डिफिकल्ट हो गया आज के मैच में से कि इसके पहले के मैचेस में जादा अची पर्फोर्मेंस थी लेकिन अब कुछ कह नहीं सकते हैं डे वाई डे पर्फोर्मेंस में और दूसरी टीव के पर्फोर्मेंस में और दूसरी टीव के पर्फोर्मेंस में फुल बट चेंज़ आते रहते हैं तो डिपेंस की क्या होन क्या बात है डिफेंस विलाल थोड़ा ठीक चल रहा है अपने लेकिन ओप भाई निकालो बॉल यहां से शुकर है बॉल निकाल गी तो गोनल था मारे बास अवर्ट्स के पास बॉल है यहां पे और वापा संदर आने की ट्राइए किया बहुत इबड़िया मुव्मेंट बनाया और लेकिन गोल की पर खोचका नहीं बाई यार यह गड़वड हो गयी यहां पे और चांसे काफी कम बनते वे वापा से बॉल है यहां से अंदर आने की ये एक गोल जम गया दामा रहा वहां पर बहुत बढ़ बढ़ पास यहां से यह क्या यार जेम्स भाई चांस था ऑफसेट भी था और गोल स्कोर हो सकता है थे हुआ नहीं वापस अटाक पर यहां पर और यह क्या क्या फाल सकता भाई साब तो फिर क्या ही बोलू मैं अब देखना है कि रूकना चाहिए हम यहां गोल नहीं पड़ना चाहिए मारे उपर वापस काफी क्लोस था पर गोल हो गया ना करके तो पूरा हमारा काम करा वा जगा लेकिन फाइनली यह मैच यहां पर एंड हुआ है लेकिन एक एक पॉइंट के साथ है एंड हुआ है तो हमारे पॉइंट फिर भी 16 रहेंगा और इनके पॉइंट अगर 13 थे तो 14 हो लेकिन मुझे लगता है कि फिर भी हमारा result satisfactory था क्योंकि हम अलड़ी टॉप कर रहें तो ज्यादा इक देना थी तो यह था हमारा आज की अपिसूड आई हूप आपको वीडियो पसंद आगे पसंद आगे पसंद आगे तो फटा फट लाइक कर देना शेयर दुकर दोस्तों